परिशिस्ट एक श्रद्धान जली सभाओ श्रद्धान जली सभा अम्दावाद तारीक हेकतरीस जान्युआरी ओग्णी सो इकोतेर नारोज अम्दावाद मा धार्मीक, शैक्षणीक अने सामाजीक संस्थाओए अम्दावाद ना तमाम नागरी को तरफ थी सांजे पांच थी साथ जाहेर श्रद्धान जली सभानू आयोजन करियू हतू तमामनी इच्छा हती के योगी जी महराजना वर्तमान कार्यवाहक अने वारसदार प्रमुख स्वामी महराज पन आ सभामा उपस्थित रहे आ लागणी ना आधारे गोंडर थी प्रमुख स्वामी डॉक्टर स्वामी अने अन्यसंतो श्रद्धान जली सभामा हाजरी आपवा आवी पहुँचया हता शाहिवाग अक्षर पुरुशोत्तम मंदिर तरफ थी आ सभा योजवानो प्रस्ताव आ पहला मनी भाई ब्रह्म भट्टे मुख्यो हतो परंतु स्वामी शिवानन्द जी ये कहेलू योगी राज तो हमारे थे इसलिए श्रद्धान जली सभा हम भरेंगे परंश्रद्धे स्वामी श्री वासुदेवा नन्द जी महराजना अध्यक्षपदे अनेक संस्थाओने नागरी को तरफ थी भरायली आ सभानो प्रारंब बराबर पांच वागे थव लगभग दस हजार भावीकोनी विराट जनमेदनी भक्ती भीनी अंजली अरपन करवा एकत्र थाई हती उज्य वासुदेवा नन्द जी महराज, शिवा नन्द जी महराज, मनु वर्यजी महराज, आनन्द प्रिय स्वामी, मनिनगर स्वामी नाराण संस्थाण वगेरेनी साथे राज्यना मुख्य मंत्री श्री अन्य मंत्री अने शहरना मेयर श्री पन उपस्थित रहा हता प्रारंब मा मुख्य मंत्री हितेंद्र भाई देशाई अने मेयर श्री नरोत्तम भाईये भाव सभर अंजलियो आपी श्री मनीभाई ब्रम्भट्टे संदेश वांचन कर्यू जे पई कि रवीशंकर महराजनों संदेशोपन हतो स्वामी शिवानंद जी महराजे कहिं दिव्यात्मा ब्रह्मपदने प्राप्त थाई छे तेथी तेने श्रद्धान जली कहे छे योगीजी महराजने शोकान जलीशुं तेतो धर्म, गनान, वैराग्य ने भक्तीमा पुर्ण हता नीती थी चाल्या ने समाजने कल्याननों मार्ग बताव्यो तेओ दयालू छे भगवानने धाम्मा कहता हशे जुओ भगवान अमारी जनता दुखी छे तेमने सुखी करो तेमने कोई भेद बुद्धी नोती ग्रुहस्थ, सन्यासी, वैरागी के स्वामी नारायननों अनुयाई होई पन योगीराज बधामा आत्मभाव जोनारा हता मनी नगर संस्थानना आनंद प्रिय स्वामीय कहुँ भगवान अने संद, अंतरधान थताज नथी प्रगटज होई छे तेओ गया तेम लागे पन सदा साथेज छे द्रस्टी मात्रे कल्यान करी रहा छे योग साधनाना अध्यक्ष मनु वर्यजी महराजे खूब भाव पुर्वक पोतानी भावना रजु करी साचू हार्द जेने प्रगट करियू अने धर्मने जेने आचर्यो तेज आचार्य छे ते द्वारा भगवानने अनुभव्या होई तेवा महापुरुष पुज्य योगी जी महराज हता गोंडल मा एमना प्रथम दर्शनेज मने अहोभाव प्रगट थयो अमी भरी तेमनी द्रस्टी आनन्द भर्यो मुखार्विंद अनुपम हता रदैना भाव थी अमारू स्वागत करियू अने भेट्या त्यारे संतनी वास्तविक्तानो ख्याल आवयो जेने भगवानने पोतामा राख्या छे ते अनुभव्यो ते ओ भगवान रूप बनी गया हता तेमना जीवनमा कर्तव्यमा परमातमा सिवाई काई नहतू प्रमुख स्वामी महराजे गदगद कंठे गुरुना गुणानुवाद गाता कहिू स्वामी बधी वाते पुरुन हता सर्व जीव हितावह हता ते तेमनी भावना हती स्वामी श्री ज्याजया गया ते दरेकने सदाचारी बनावया महान होवा छता निरभी मानी रहा नाने सेहो नाने रहिये आ सूत्र तेमने जीवनमा वनी लिधू हतू ते ओ सदा सेवक बनीने रहा धर्म केवल बोलवामा नहीं जीवनमा वनी लिधो हतो कोई पन राजकिय धार्मिक के सामाजीक मनुष्य तेमने मले ते बधा धर्मने मारगे केम चाले तेज तेमनी भावना हती परदेशमा हजारोंने व्यसन रहीत करया ने देशमा पन ते कार्य अविरत चालू जहतू वजुभाई शाहे अंजली आपता स्वामिश्री माटे कहिँ सारा सारा काईदा कानून थी के पार्लामेंट थी न थाई एक नहीं पन साथ युनिवर्सिटी साम्टी जे तेज प्रग्टावी न शके ते योगी जी माहराजे प्रक्टाव्यू छे आउप्रांत शेठ चंद्रकांत जगाजी वाड़ा शेठ नंददास भाई चूनी भाई तलोद वाड़ा महेंद्र भाई बेरिस्टर वगेरे पोतानी भावनाओ रजु करी हती अध्यक्ष स्थाने थी वासुदेवानंद जी महराजे कहिँ तेओ बधा ने हाथ जोडता बधा देवो इश्वरोंने पगे लागता आ अतूट श्रद्धा होई तोज बने पोते परमात्मा परक हता भले गमे तेवी माया होई छता तेमनू मन सच्चिदानंद थी जुदू नोहतू पड़तू योगी जी महराज पासे अस्ट सिध्धियो मोजूद हती योगी जी महराज निर्भिक भाव थी उपदेशाप्ता एमनू दर्शन साक्षात रुशी दर्शन हतू एमनो आत्मभाव एटलो हतो के पोते जेनी पीट थाबडे तेनू काम थेई जतू एमनी प्रक्रिया तो कोई अधिकारी ज समझे योगी जी महराज स्वामी नारायन हता छता अमार हता वस्त्रमा तात्रना जुदा पन वस्त्रतो एकज आनू नाम विश्व बंधुत्व, विश्व प्रेम छे तेमनू पंच भहुतिक शरीर आजे नथी पन आत्मा चिरन जीव छे तेमना शुभ आशिर्वाद आपनी साथे छे वली आगल शास्त्री नारायन स्वरूप दास्ती छे तेमना आशिर्वाद पन आपनी साथे छे तेमने प्रमुख स्वामीने संबोधन करता जाहेर माज कहिूं तमारे कोई पन काम होई तो अमे अमारो प्राण देवापन तैयार छिए सभाना अंतमा प्रविन भाई ब्रम्भ भट्टे आभार विधी कर्यो हतो तारीक 6 फेबरुआरी 1931 नारोज मुंबई ना पोद्दार कोलेज होल मा अनन्त श्री विभूशीत स्वामी श्री अखंडानंद सरस्वतीजी ना अध्यक्षपदे प्रमुख स्वामी महराज ना सानिध्यमा भव्य श्रिद्धान जली सभायो जाई जेमा कृष्ण शंकर शास्त्री पांडूरंग आठवले महा मंडलेश्वर स्वामी ब्रह्मानंद जी अने अन्य घणा महत्माओ अने महानु भावोनी उपस्थिती हती होल भावी को अने भक्तो थी खीचोखीच भराई गयो हतो बराबर रात्रे आठवागे दून अने वेदगान साथे सभानों प्रारंब थयो मुंबईना भूतपूर्व मेयर जमियत राम जोशिये गदगद रदये जणाव्यू आपने योगीजी महराजनी शक्तिनु माप काड़ी शक्येम न थी भक्त कवी नरसिह महताए वैश्नव जननी जे वात कही छे तेनों साक्षातकार योगीजीना दर्शनमा थलो छे जानीता सहित्यकार अने स्वामीश्रीना हेतवाडा कवी हरिंद्र दवे भाव सभर अंजली आपता कहिँ वच्नाम्रुत मध्य तेर मा तेजने विशे मुर्तीनी वात छे ते तेजनी मुर्ती स्वामीजी हता श्री दवे स्वार अचित काव्य हमना ए हेतनो अवाज साम्भणीश जाने हमना आ होठ बे मलक्षे वाँच्यू महंत स्वामीए पण प्रासंगिक गुणानु गान गाया ने कहिँ स्वामीश्रिये जे संकल्पो कर्या छे तेना थी सवायू कार्य थाई तेवा बधा अशिर्वाद आपो अमें अमारू कार्य करी शक्ये आप सव तेमा सहकार आपशो सन्यस्ताश्रम पार्लाना अध्यक्ष महा मंडलेश्वर स्वामी ब्रह्मानंद जीए भाव वाही कंठेश रद्धान्जली समर्पी योगी राज महान विभूती हता सूर्य पूर्वमा उगे अने पश्चिममा आथ में तेम ग्नान नो प्रकाश योगी जी महराज पूर्वमा थी पश्चिममा लई गया एमने आ अन्वर्थक चरितार्थ करियू स्वामिश्री प्रत्य अप्रतीम प्रेमभाव राखनार समर्थ वक्ता शास्त्री पांडुरंग आठवले जीए पोतानी भावना आ शब्दो साथे रजू करी हिमालैनो भार्तियोंने खूब महिमा चे अमुक उम्मरे लोको त्यां रहवा जता रहे चे परन्तु तेमा पैसो अने शक्ती बन्ने जाई चे जारे संत पासे जवामा आ बन्ने नी जरूर न थी गंगास नान पन पवित्र चे परन्तु ए अद्रस्ट फल सूचक चे जारे संत द्रस्ट फल सूचक चे संत ए भारतिय संस्कृतिनी मोटी शक्ती चे एवा संत माहिला एक निज धाम मा गया मारो तेमनो प्रेम वयक्तिक प्रेम हतो आपणने हवे कोण रस्तो बताव शे अमने उत्साह कोण आप शे जोके आबधी व्यवस्था भगवाने विचारीज राखी हशे आपने योगी बापाने प्रार्थना करिये के अमने शक्ती आपे स्वामिश्रीना अत्यंत चाहक अने विख्यात भागवत कथाकार कृष्ण शंकर शास्त्रिये पोतानी भाववानी वहावता कहिँ एवी बुद्धी मनुष्य पासे क्याथी सुलब के भगवानने बैस्वानू अधिस्थान पोतानामा बनावी शके ते माटे आचार्य अने संतनी परंपरा तितिक्षा, कारूणिय, सौलब्भ्य, बधा गुणों संतमा देखाई छे योगी जीमा एवो कयो गुण हशे के शोध्वो पड़े तेमनामा सारल्य शोध्वूं पड़तु हतु वाजसल्य खोडवा जोऊं पड़तु प्रत्येक ने एवो नथी लाग्यूं के मारा प्रत्य तेमनू वधु आकर्शन छे तेओ ममता अने संता साथे वसावी शक्या हता जया ममता होई त्या संता न होई अनाया से इश्वर्मा अनुराग करवा हाथ पकड़ी ने तेओ आपणने लई जता बापा पासे आवे ते भगवानना अनुराग वाळो थवोज जोईये एवु तेमनू द्रड व्रत हतु आमा अपवाद एके नथी बापाना समागम्मा आव्यो तेना कपालमा तिलक हाथमा माला होई छे शिक्षा पत्रीनू आचरण करतो होई छे आजे आपणे शोकना सागरमा तो छिए पन योगीजीना स्पर्ष थी सुख मेढवता ते प्रमुख स्वामी द्वारा मेढवानू छे ते ज स्पर्ष जन्य हर्ष ते द्वारा मलशे योगीजीना स्पर्ष थी जे उतकर्ष मेढवता ते प्रमुख स्वामी द्वारा मेडववो जे जे वस्तूने प्रमुख स्वामी स्पर्ष शे तेमा योगीजी नो स्पर्ष हशे योगीजी महराजनी आँख थी जे परामर्ष मलतो हतो ते प्रमुख स्वामी द्वारा मलशे एमनी स्पर्ष दिक्षाना तो आपने बधा लूटारा जहता रोज तेमना धब्बा खाता धब्बानो शुँ अर्थ तुँ जे काम माटे जाई छे तेमा शक्ती हुँ आपिश पन भक्ती तारे करवानी आसक्ती तारे काडवानी आवे अनुरक्ती हुँ साधी आपिश संतोना विद्यागुरू पंडित गोपाला चार्य जीए पन भावान जली अर्पन करी स्वामीश्री वैराग्य मुर्ती हता तेमना दर्शन अहलादक हता एमना दर्शन थी सुखनो आस्वाद मलतो तेमना गयाथी जगत हवे वदू रांक बन्यू छे में तेमने सवारे, बपोरे, मधराते पन घणी वार जोया छे निरख्या छे तेओ बधेज वखते स्फूर्ती मान लागता आनंदनो समुद्र तेमनामा हिलोडा लेतो तेमना मुख उपर आध्यात्मिक आनंदनू हस्य विलस्तू योग शास्त्रमा जे एसेटिक स्माईल कहूं छे ते तेमनामा हतू योगीराज बधाने चाहता तेमने तेमनी योगिक शक्ती प्रमुख स्वामी मा मुखी छे प्रमुख स्वामी ए स्वामी श्रीनू प्रतिबिम्ब छे। प्रती मुख स्वामी स्वामी प्रती जेनू मुख छे तेवा प्रमुख स्वामी घणा उदास देखाई छे। हुँ भगवान ने प्रार्थना करूं के प्रमुख स्वामीने दिर्गायुष अने आनंद अर्पे के जेने तेओ बधेज विस्तारे, हवे योगीजी महराज प्रमुख स्वामी द्वाराज बधु कार्य कर्शे। सवनी भावनाओना केंद्र समा नम्र मुर्ती प्रमुक स्वामी महराजे भक्ती भीना कंठे कहिऊं? स्वामीना गुणगान आपने शुं गाई शक्ये? कुरुष्ण शंकर शास्त्री अने अखंडानंद जी महराजे वात करी के स्वामी केवा महान हता? आपने तो तेमना महिमाना बे शब्द घरना वधाराना पन कही दईये, पन आतो बधा विद्वानों छे, तेमने स्वामी जीमा सुक्ष्म गुणोय जोएला? तेमना प्रवचनोथी लागियूं कि आपने स्वामीने जानता हता? ते करता पन तेओ वधारे महान हता? आपने स्वामीने समझवामा बाकी हतु तेम लाग्यू स्वामीनी शक्तिनो अनुभव अत्यारे थाई छे तेवो ओचु बोलता पन वधू तेमना वर्तन मा हतु आपने वाणीमा वधू पिरसी शकिये पन वर्तन मा जेटलू होई तेटलू जशोभे तेवो महान हता छता नानामा नानाज रहा अमे घणा नाना छिये बाळको छिये आप सर्वेनो आशिर्वाद छे तो ते कार्य उपाडवानी शक्ति आपो ते प्रार्थना अध्यक्षपदे विराजीत स्वामी अखंडा नंदजी महराजे भाव विभोर स्वारे कहिँ संतने कदी मृत्यू होतू नथी गुरूनू मृत्यू थाई तो शिश्यनी मुक्ती कैम थाई योगी जी महराज धाम्मा गया छे पन साथे प्रत्येक शिश्यना रदैमा बिराज्या छे जिया सुधी शिश्योनी मुक्ती नहीं थाई त्या सुधी शिश्योने तेवो छोडशे नहीं हुँ गौंडल भागवत पारायन माटे गयो हतो मंदीरे योगी जी महराज ना दर्शन करवा गयो तेमने जोया तो तेओ कोई पारकी व्यक्ती छे तेओ लाग्यू ज नहीं स्वामी नाराइन संप्रदाई मोटो संप्रदाई छे विशिष्टा द्वैत मत तेमने स्विकार्यों छे में बेचार ग्रंथो पण माच्या छे साधनानो क्रम जुदो छे तेथी जुदो संप्रदाई तो छे ज परन्तु योगी जी महराज ने जोईने मने एम न लाग्यू के अमे तेमना थी जुदा छिए तेमनामा संप्रदाईक भेदवाव नोहतो कोई पारकूं के पोतानू तेओ वो विकार नोहतो तेओ गयाज न थी आपना रदैमाज बेठा छे पोताना रदैमा योगी जी महराज ने धारो तेओ प्रगट थेई जशे योगी जी महराज नू ध्यान धर्शे अने तेमना आदेश अनुसार चाल शे तेना रदैमा छुपाएला संत प्रगट थशे अने ते पन महान थशे ते निर्विवाद छे भागवत मां कहेला लक्षणों तेमना महता पोतानों परिश्रम न जोता बीजाने प्रिय क्रिया करे छे पोतानी प्रशन सा साम्भणवा तेमने रूची थती न थी आ बधी संतोनी नैसर्गिक प्रक्रिया छे तेमना संकल्प अनुसार जीवन बनाविये एज साची श्रद्धान जली प्रवचनोना भक्ती अर्ग्यमा क्यारेक सुभाश देशाई भजन गाई सवने मंत्र मुग्ध करी देता अन्ते तेमना कीर्टन गान पछी बे मिनिट मौन प्रार्थना थेई अग्यार दस वागे सभा विसरजीत थै सवना है ये स्वामी श्रीनो महिमा भारो भार छवायो हतो सवना होठे स्वामी श्रीना गुणानुवाद वही रहा हता